रसोई में काम करती माँ बार बार अपने थके पैरों से इधर उधर भाग रही थी। आंखों में एक जल्दबाजी और सबको समय पर नाश्ता देने की जल्दी। मैं अपनी चारपाई से बिस्तर से मुंह निकालकर उनको अपनी अंध खुली आंखों से झांक रही थी। उनतीस साल बीत गए माँ को उनकी जिम्मेदारी निभाते देख। जब से खुद को जाना, उनकी एक ही समय सारणी देखी। सुबह हम सबसे पहले उठ जाना। उठते ही वो अपने हाथों में ना जाने क्या झांका करती थी। अपने दोनों हथेलियों मुंह के सामने लाकर कुछ बड़बड़ाया करती थी और फिर जमीन को छूकर हाथ अपने माथे से लगा लेती थी। धीरे धीरे हमको उसका मतलब समझ आने लगा, जब हमें भी ऐसा करना सिखाया गया। फिर उठकर मुंह हाथ धोकर घर में झाड़ू लगाती। माँ हमें अपने चारों तरफ दिखती और उनकी आवाज़ उस वक्त नींद खराब करती तो गुस्सा आता, उठ जाओ, स्कूल नहीं जाना है, चलो उठो जल्दी। रोज ये शब्द हमें हमारी नींद के दुश्मन लगने लगते थे और हम हम्म कहकर फिर से बिस्तर में छुप जाया करते। माँ तब तक नहाकर घर में दिया जलाती। उनके कुछ मंत्र सुनने के हम सब आदी हो चुके थे, जैसे वो भी रोज के काम का ही एक हिस्सा था। रसोई में जाने से पहले फिर एक आवाज़ आती, अब उठ जाओ, लेट हो जाएगा। और हम ढीठ बच्चों की तरह फिर सुनकर अनसुना कर जाते। रसोई में खड़कते बर्तन और खाने की खुशबू भी जैसे रोज के काम में शामिल थी। अब माँ नहीं, पापा जी की तेज आवाज़ हमें झट से उठा देती। जब रात भर की शिफ्ट करके सुबह साढ़े छः बजे वो आते और आते ही एक तेज आवाज़ लगाते, अभी तक सो रहे हो, स्कूल नहीं जाना क्या? बहुत गलत बात है बेटा, चलो जल्दी उठो। हम भी बिना कुछ कहे पापा जी नमस्ते कहकर उठ खड़े होते। माँ फिर भी अपने काम में लगी रहती, बस पापा को देखकर एक हल्की सी मुस्कान उनके चेहरे पर उभर आती, जैसे ये उनका welcome back कहने का तरीका था। समय से हमारे टिफिन बन जाते, नाश्ता थाली में सज जाता और जब स्कूल के लिए कदम रखते, हर रोज की तरह फिर वही नपा तुला वाक्य सुनते, सब रख लिया ना बैग में, कुछ छूटा तो नहीं? और हम पीछे मुड़कर कह देते, हाँ रख लिया। पूरा दिन निकल जाता। जब वापस आते तो माँ फिर हर रोज की तरह अपनी चारपाई पर अपनी साड़ी से मुंह ढके लेटी मिलती। उनकी थकान का अंदाज़ा उनके शिथिल पड़े शरीर को देखकर लग जाता। मेरे कदमों की गति खुद धीमी हो जाती और मैं अपने भाई को इशारा कर देती और कहती कि शोर नहीं करना, मम्मी सो रही है। हम दबे पाँव सारे काम निपटा लेते। हमें पता होता था कि मम्मी तो हमारी आठ से कब की जाग गई होगी, मगर हम उनको कभी आवाज़ ना देते। फिर वो नींद भरी आवाज़ से कहती, खाना लगा दूँ बेटा? उस वक्त बस यही लगता कि वो क्यों उठ गई, सोती रहती। फिर हम स्कूल का काम करते और वो पास बैठकर कुछ ना कुछ बुनती रहती, जैसे उनके पास ना बैठने से हम पढ़ाई नहीं करेंगे। हमारा काम खत्म होता और उनका काम शुरू। पढ़ते पढ़ते जैसे साढ़े चार बजते, वो फिर रसोई में जा पहुंचती चाय बनाने। चाय का काम खत्म ना होता कि रात का खाना बनाना शुरू। बीच बीच में इधर उधर के काम निपटाती। माँ कभी ना थकने वाली मशीन लगती। उस बीच कोई पड़ोस की औरत आ जाए तो उसका स्वागत ऐसे करती जैसे बड़ी बेसब्री से उसका इंतजार कर रही थी। कभी चेहरे के भाव ऐसे न लगते कि बेवक्त के आगमन ने उनका सारा काम पिछाड़ दिया। खैर, हम सबको समय से खिला पिलाकर सारा काम खत्म करके फिर से हमें सोने से पहले दूध के गिलास थमाना वो कभी नहीं भूलती। फिर जब तक हम पढ़ाई करते, हमारे पास बैठकर बुनती रहती। पढ़ते पढ़ते हमारी आँखें बोझिल होने लगती, मगर माँ अभी भी ऐसे ही दिखती। ना जाने कब वो सोती होगी। बस जब लेटती तो हर रोज हे राम, हे प्रभु बोलती। मैं हमेशा सोचती, माँ इतना काम करती है, पूरा दिन थकती है, फिर भी भगवान पर गुस्सा नहीं आता, फिर भी उनको इतने अच्छे से याद करके सोती है। हर रोज यही दिनचर्या देखकर हम बड़े होने लगे थे। उनकी आँखें हर रोज रसोई में खुलती और देर रात रसोई में ही बंद होने लगती। हमने भी लड़की होने की ज़िम्मेदारी सीखनी शुरू कर दी थी। उम्र के पड़ाव बदलने लगे थे और हमारी ज़िंदगी भी। देखते देखते हम अपनी अपनी नई गृहस्थी में चले गए थे। नया घर, नए लोग, बस नया सा लगा तो बहू बन जाने के बाद की ज़िंदगी, क्योंकि वही ज़िंदगी तो माँ बचपन से हमारे सामने जी रही थी। हमें भी समझ आने लगा था कि उनकी ज़िंदगी का अर्थ अब सिर्फ़ परिवार बनकर रह गया था। शादी को तीन महीने ही हुए थे कि हमने अपने पापा को खो दिया था, मगर माँ को देखकर लगा जैसे सिर्फ़ उनका सास श्रृंगार ही नहीं, जीवन भी छिन गया था। अब पहली बार माँ को इतना थका देखा कि बिस्तर से उठ पाना भी मुश्किल था उनके लिए, क्योंकि ये थकान सिर्फ़ शरीर की नहीं बल्कि मन की भी थी। मगर कुछ दिनों बाद वो फिर से उठ खड़ी हुई। शायद हम बच्चों की ज़िम्मेदारी ने अभी भी उनको थकने की अनुमति नहीं दी थी। हम सब भी लौट गए अपने अपने ससुराल। घर में पापा की यादें और अपने फ़र्ज़ समेटने में माँ खुद को लगाए रहती। अब सारा भार, सारी ज़िम्मेदारी चार से दो कंधों पर जो आ गई थी। अब कभी कभी मायके आना होता, माँ पूरी तरह बदली नज़र आती, उनका शरीर खाली सा नज़र आता। क्यों ना दिखती वो आधी अधूरी सी, शरीर से हल्की सी जो हो गई थी। बदन से उतरे गहनों ने उनको खाली सा कर दिया था। ले देकर बची थी तो बस हाथों में पड़ी दो चूड़ियाँ, जो समाज के कुछ रिवाजों की वजह से थी। आँखों का खालीपन भी कहाँ छुप पाता, रो रो कर आँखें सफ़ेद सी हो गई थी। अब माँ वो ना थकने वाली मशीन नहीं लग रही थी। उनका अंग अंग थका सा था, मगर मायके के नाम पर अब हम बेटियों के लिए एक वो ही तो रह गई थी। शायद इसलिए वो आज भी अपनी उसी दिनचर्या में बंधी थी। हंस भी रही थी, काम भी कर रही थी, मगर खुद में ही खोए रहने की उनकी नई बीमारी ने उनके अकेलेपन को छुपने ना दिया। हम भी आते, कुछ दिन माँ के साथ रहते और चले जाते। हम तो चले जाते अपने पूरे परिवार में, मगर माँ फिर वहीं खाली चार दीवारों के बीच रह जाती। जाते हुए जब भी पलट कर देखा, उनकी आँखें हमेशा बोलती नज़र आई। चेहरे पर विदा करने वाली औपचारिक मुस्कान होती, मगर आँखें कहती कि रुक जाओ, मत जाओ, मैं अकेले रह जाऊँगी, मेरा मन नहीं लगता। मगर सब कुछ सुनने और समझने के बाद हम निर्दयी बनकर लौट जाते अपनी दुनिया में। माँ का अकेलापन किसी से नहीं छुपा था। भाई अपने काम पर जाता, माँ घर के काम में लगी रहती। काम भी कितना बढ़ता, दिन में कभी कुछ समय के लिए तो काम को खत्म होना ही होता, तो बस फिर उनकी पिछली यादें आती साथ देने। ले बेटा चाय। माँ मेरे सामने खड़ी थी, स्टील के गिलास में चाय के लिए, जैसे पिछले पंद्रह दिन से हर रोज मुझे देती हैं। दिन की पहली चाय बिस्तर पर। मैं कब से बिखरी सी पड़ी थी माँ की ज़िंदगी के इन पन्नों में, मगर उनकी इस स्नेह भरी आवाज़ ने मुझे फिर से समेट कर वही निर्दयी बेटी बना दिया, जो उनकी हालत, उनका ये अकेलापन देखकर भी कुछ दिन बाद उनके रो रो कर याद करने को अपनी यादें छोड़कर चली जाएगी। मुझे घृणा हो रही थी खुद से कि क्यों आते हैं हम कुछ दिन के लिए उनकी सारी आदतें बदल देने, क्यों कुछ दिन उनका अकेलापन खत्म करने, जबकि वो उसकी आदी हो चुकी हैं। क्यों उनको रुलाने चले आते हैं, कुछ दिन में उनकी सारी आदतें बदल देते हैं। चुप रहने की, अकेले में रोने की, सोचते सोचते कब मेरी आंखों ने बरसना शुरू कर दिया। जब अचानक मेरे दिल ने माँ के बिना इस घर की कल्पना की। क्या होगा जब माँ नहीं होगी? क्या होगा हम इस घर में जब आएंगे और दरवाजे पर माँ ना दिखेगी, सिर्फ भाभी दिखेगी। क्या होगा जब हमारे आते ही माँ का वो खिलखिलाता चेहरा ना दिखेगा? रसोई में माँ की जगह भाभी दिखेगी। माँ के कमरे में बस उनकी तस्वीरें नजर आएंगी, वो नहीं, घर के कोने कोने में बसी उनकी दिनचर्या को भाभी पूरी करती नजर आएगी। सब कुछ होकर भी कितना खाली होगा ये घर जब माँ नहीं होगी। नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा। मेरी आंखें बहने लगी। कितनी पीड़ादायक है ये कल्पना, मगर ये तो है सच ही। कभी तो आएगा ये समय भी, मगर कितना पीड़ा से भरा होगा वो समय। मन किया जाकर माँ के गले से लग जाऊं और बोलूं उनको कि तुम कभी मत जाना, हमें तुम्हारी ज़रूरत है। पापा की कुछ कमी तुमने पूरी की है, मगर तुम्हारी कमी पूरी कोई नहीं कर सकेगा। हमें हमेशा इस घर में तुम चाहिए मम्मी। बिन माँ का मायका देखने का साहस नहीं है, मगर मैं कुछ ना कर पाई, कुछ ना कह पाई। बस चुपचाप इधर उधर काम निपटाती माँ को भरी आंखों से सिर्फ देखती रही।